Is it too late to start for UPSC 2025? बहुत सारे एस्पिरेंट्स के मन में ये सवाल होगा कि 2025 के लिए एफर्ट डालें या 2026 के लिए तैयारी शुरू करें। देखिए, इस सवाल को आंसर करने के लिए आज हम ये वीडियो बना रहे हैं। कोशिश करेंगे इसको आंसर करने की, इसको सॉल्व करने की, इस डिलेमा से बाहर आने की। यूपीएससी की ना एक ख़ास बात पता है क्या है, यूपीएससी ना अपना एग्ज़ाम का कैलेंडर एक साल पहले ही निकाल देता है। तो हम सबको पता है कि अगले साल का प्री 25 मई को है। हमारे पास कुछ 9 महीने हैं to prepare for prelims, to prepare for mains and to prepare optional, to prepare essay. दिनों की बात करें तो 270 दिन है। बहुत ज़्यादा इंटेंस प्रेपरेशन चाहिए होगी so that we all have a realistic chance of clearing 2025 attempt. क्योंकि आप ऐसे एस्पिरेंट्स के साथ भी कम्पीट कर रहे हैं जो अभी तक ऑप्शनल का सिलेबस कंप्लीट कर चुके हैं, जीएस का सिलेबस कंप्लीट कर चुके हैं और ना जाने कितनी बार कर चुके हैं। लेकिन मैं आपसे एक बात कहना चाहती हूँ, अगर हम आज भी तैयारी शुरू करते हैं और इंटेंट दिखाते हैं और सही गाइडेंस के साथ ऑपरेट करते हैं तो वी विल डेफिनेटली क्लियर. यहाँ पर Sleepy Classes का रोल बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है कि आप क्यों ट्रस्ट करें Sleepy Classes पे, कि why should we go for Sleepy Classes का कोर्स। तो उस केस में ना मैं आपसे ये कहना चाहूँगी कि तीन चीज़ें हैं। सबसे पहले हमारा प्रोसेस, हमने ये प्रोसेस इवॉल्व किया है over a period of 7 years and इस प्रोसेस से बहुत सारे रैंक्स भी आए हैं, ईयर ऑन ईयर आए हैं, तो कुछ तो मेरिट होगा इस प्रोसेस में। So you can trust this process blindly. दूसरी चीज़ एक्सपीरियंस। अगर मैं एक्सपीरियंस की बात करूँ फैकल्टी का, मेंटर्स का, तो दो लेवल पर एक्सपीरियंस है। पहला एग्ज़ाम में बैठने का एक्सपीरियंस, एग्ज़ाम में प्रीलिम्स, मेंस, इंटरव्यू तक क्वालिफाई करने का एक्सपीरियंस, रैंक लेके आने का एक्सपीरियंस, ये सब एक्सपीरियंस हमारी फैकल्टी के पास है। दूसरी चीज़ पढ़ाने का एक्सपीरियंस, पिछले कुछ सालों से वो पढ़ा रहे हैं, एस्पिरेंट्स को गाइड कर रहे हैं और वो रैंक भी लेकर आ रहे हैं, तो ये एक्सपीरियंस भी अनपैरेलल्ड है। और सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ रिजल्ट्स। अगर आप एफर्ट कर रहे हो तो वो आपको रिजल्ट या आउटकम की फॉर्म में भी दिखना चाहिए और वो Sleepy Classes के रिजल्ट्स दिखते हैं, बोलते हैं। So that is why what I'm suggesting is that if you're going for 2025 attempt, आपको पास सही गाइडेंस होना बहुत ज़रूरी है। अब अगर मैं अपने जीएस कोर्स की बात करूं तो हमारे, अ, जीएस कोर्स में सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ होती है कंटेंट। देखिए, प्रॉब्लम ऑफ प्लेंटी है यूपीएससी के केस में।
बहुत सारे रिसोर्सेज अवेलेबल हैं, यूट्यूब हो गया, टेलीग्राम हो गया, you know every nook and corner is full of content जो कि ऐसा क्लेम किया जाता है कि अगर ये कर लिया तो आपका यूपीएससी नहीं रुक सकता। फिर एक और कंटेंट आ जाता है, फिर एक और कंटेंट आ जाता है। तो इस सी ऑफ कंटेंट में चूज़ करना कि क्या रियलिस्टिकली पॉसिबल है इतना कंटेंट करना, और अगर पॉसिबल नहीं है तो कितना हमें करना चाहिए मिनिमम के मैक्सिमम आउटपुट आए। तो वही हम कंटेंट ऑफर करते हैं in terms of our live classes. उसके बाद ना अगर मैं यूपीएससी में बात करूँ, जीएस की बात करूँ, तो सबसे इंपॉर्टेंट होते हैं करंट अफेयर्स। तो हम ना मंथली करंट अफेयर्स करवाते हैं, लाइव करंट अफेयर क्लासेस होती हैं और ये ना काफ़ी क्रिस्प और कंसाइज है। ऐसा नहीं है कि दुनिया जहान का कंटेंट कलेक्ट करने ना करके हमने आपको दे दिया, बहुत ही क्यूरेटेड कंटेंट रहता है ये। तो ये तो हो गई कंटेंट की बात। उसके बाद प्रैक्टिस भी तो करनी है आपने, तो हम उसके लिए आपको एमसीक्यूज़ देते हैं in the form of sectional quizzes and you also get 100 mains के क्वेश्चंस, ठीक है। These two aspects are for practice. Then complementary चीज़ों में हम प्रीलिम्स की टेस्ट सीरीज देते हैं और एस्से का कंटेंट भी देते हैं, because like GS essay is common for all and अगर हम एस्से अच्छा कर लेते हैं तो 1750 में से 250 मार्क्स एस्से के होते हैं, जो कि बहुत ज़्यादा है और बहुत सारे बच्चे इस पे ध्यान नहीं देते। तो अगर आप Sleepy Classes के साथ जुड़े हैं तो मैं आपको एक बात कहना चाहूँगी कि एस्से को हम बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस देते हैं, क्योंकि essay can sometimes make or break. Make or break चाहे आपका मेंस क्वालिफाई हो रहा है या नहीं हो रहा है, आपका रैंक आ रहा है या नहीं आ रहा है, आपका टॉप रैंक आ रहा है या नहीं आ रहा है, तो एस्से इतना ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। उसके बाद हम कंटेंट के साथ साथ ना मेंटरशिप, ठीक है, गाइडेंस, काउंसलिंग पे भी बहुत ज़्यादा ध्यान देते हैं। अब ना क्लासेस लाइव हैं तो वहाँ पे लाइव डाउट रेजोल्यूशन तो है ही, but we also have sessions which are with faculty for doubt resolution, right, तो वो भी रहता है। Then academic mentorship है अकेडमिक डाउट्स के लिए। जैसे ना let's say environment की क्लासेस चल रही हैं, बट आप हिस्ट्री पढ़ रहे थे, हिस्ट्री का डाउट आ गया, हिस्ट्री की फैकल्टी तो उस टाइम पे अवेलेबल नहीं है, तो हमारे पास अकेडमिक मेंटर्स है। Then selected mentor, mentors के, सिलेक्टेड कैंडिडेट्स के द्वारा भी मेंटरशिप हम प्रोवाइड करते हैं, because every aspirant should get a guidance from a selected candidate. वो उनको गाइड कर सकते हैं कि वो अपनी जर्नी को कैसे ऑल्टर करे, उसको कैसे बेटर करे। और ये एग्ज़ाम ना बहुत स्ट्रेसफुल है, तो हम साइकोलॉजिकल काउंसलिंग सेशंस भी फ्री ऑफ कॉस्ट देते हैं। तो कंटेंट और मेंटरशिप दोनों पे बहुत ज़्यादा ध्यान दिया जाता है। सो, अगर आप हमारे शेड्यूल की बात भी करो ना तो शेड्यूल भी काफ़ी इंटेंस है। जैसे ना नाइन्थ से हमारी क्लासेस शुरू हो जाएंगी, ओरिएंटेशन है। ओरिएंटेशन देखो ज़रूरी है, आपको ओरिएंट भी तो करना है कि आने वाले नौ महीने आपको कैसे तैयारी करनी है। फिर क्लासेस स्टार्ट होंगी सोलह से।
अब ना 16 से क्लासेस स्टार्ट होंगी तो दो क्लासेस हैं, ठीक है, एक सुबह और एक शाम को। अब आप बोलोगे ये तो बहुत ज़्यादा है। देखो, अगर आपको रियलिस्टिकली क्लियर करना है, चांस बनाना है, तो इतनी इंटेंस प्रेपरेशन तो आपको करनी पड़ेगी, उसके लिए तो हमें आपकी कमिटमेंट चाहिए ही चाहिए। इसके बाद आपको ऑप्शनल भी करना है और एस्से भी करना है, राइट। बट हमारी जो क्लासेस हैं वो ख़त्म हो जाएंगी मार्च में, फर्स्ट वीक ऑफ मार्च में, तो उसके बाद आप डेडिकेटेडली प्री के लिए तैयारी कर सकते हो। देखो, अगर आप इस शेड्यूल को फॉलो करते हो तो मुझे नहीं लगता कि जीएस में प्री या मेंस में कोई भी दिक्कत आएगी। सो, और सबसे पता है इंपॉर्टेंट चीज़ क्या होती है, जब हम प्री दे रहे होते हैं और प्री हम क्वालिफाई नहीं कर पाते या हमारे फ्रेंड्स क्वालिफाई कर लेते हैं या हम तैयारी नहीं करते ये सोच के कि टाइम कम है, तो वो इट माइट हैव बीन बहुत सैड होता है। एंड ट्रस्ट मी, अगर आप ये बोलोगे कि ना मैं 25 की बजाय 26 का अटैम्प्ट दूंगा तो कुछ और इश्यूज़ आ जाएंगे, कुछ और सर्कमस्टांसेस ऐसे बन जाएंगे, तो जो है ना अभी है, तो इसी को हमें मैक्सिमम, uh, इसी में से मैक्सिमम निकालना है। और अगर मैं कोर्सेज़ की बात करूँ तो जो हमारा कोर्स है that is the last live batch, इसके बाद लाइव बैच नहीं आएगा बिकॉज इसके बाद थोड़ा तो मुश्किल हो जाएगा, है ना, मैनेज करना। एंड जितने भी मैंने आपको इंक्लूजन्स बताए वो सब इंक्लूजन्स हैं। एंड अगर आप अभी लेते हो तो आप ये कोड अप्लाई करो early bird 25 and you can get 10% off, and this is valid for few students only, for first few students only, right. So सभी कुछ है इस कोर्स में, अगर आप इसको पॉज करके देखना चाहेंगे तो आप वो भी देख सकते हैं। और लास्ट में मैं यही कहना चाहूँगी कि जो भी हम कर सकते हैं, ठीक है, टाइम लिमिटेड है लेकिन सभी एस्पिरेंट्स के लिए टाइम लिमिटेड है। और ऐसे भी एस्पिरेंट्स मैंने देखे हैं जो जनवरी ऑनवर्ड्स तैयारी करके भी रैंक लेकर आए हैं, और ऐसे एस्पिरेंट्स भी हैं जो 2-3 सालों से तैयारी कर रहे थे लेकिन रैंक नहीं आया, रैंक छोड़ो प्री भी क्वालिफाई नहीं होता। तो it all depends upon you कि आप कितनी मेहनत करते हैं, कितनी कंसिस्टेंटली डिसिप्लिन से काम करते हैं, right. So let's give our all while we can. So that was all from my end. Thank you so much. Have a nice day.